नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल Hindi Medical में। आज फिर एक हेल्थ वीडियो के साथ मैं सोनू ठाकुर उपस्थित हूँ। दोस्तों, आज के समय में HeartBurn यानी सीने में जलन या सीने में दर्द की समस्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। कई बार तो लोग इस बात से कंफ्यूज हो जाते हैं कि यह HeartBurn है कि हार्ट अटैक है, क्योंकि हार्ट अटैक के मामले भी इस समय काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं, खासकर कम उम्र में भी हार्ट अटैक के मामले देखने को मिल रहे हैं। जबकि दोनों बीमारियों के कारण और इलाज अलग-अलग होते हैं, इसलिए हमें यह जानना जरूरी हो जाता है कि हमें दिल का दौरा पड़ रहा है या हमें सिर्फ HeartBurn हो रहा है। तो अगर आपको भी इस तरह की कोई समस्या हो रही है अपने सीने में, तो आज हम इस वीडियो में आपको HeartBurn और हार्ट अटैक के कारण और इलाज और दोनों में मुख्य अंतर क्या है के बारे में बताएंगे, जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आप कोई बड़ी बीमारी होने के संकेत से बच सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले दोस्तों, HeartBurn यानी सीने में जलन के कारण की बात करें तो ये कोई गंभीर समस्या नहीं है, एक सामान्य समस्या है जो हमारे पेट में एसिड के बनने के कारण होता है और ये आहार नाल के माध्यम से ऊपर की तरफ उठता है तो हमारे सीने में जलन और दर्द होता है। पेट में जब भी हमारे एसिड बनता है ज़्यादा मात्रा में तो ये आहार नाल की ऊपरी परत को प्रभावित करता है। जैसे पेट में हल्का फुल्का कभी गैस बनने लगता है, सीने में जलन होने लगता है, सीने में दर्द होने लगता है और ये कोई गंभीर समस्या नहीं होती है, एक सामान्य समस्या आती है जिसे हम अपने खान पान और रहन सहन के माध्यम से ठीक कर सकते हैं। लेकिन ये समस्या ज़्यादा दिनों से अगर आपको हो रही है तो ये गंभीर समस्या भी हो सकती है। अगर आप भी ज़्यादा दिनों से अपने सीने में जलन और HeartBurn की समस्या से जूझ रहे हैं तो एक बार जाके डॉक्टर से संपर्क जरूर करें और इसके बारे में परामर्श लें। अब बात करें हार्ट अटैक यानी दिल का दौरा, यह एक गंभीर समस्या है और इससे आप ज़िंदगी और मौत से भी जूझ सकते हैं। यह समस्या तब होती है जब हमारे दिल में खून की सप्लाई में किसी तरह की रुकावट आ जाती है और दिल तक ऑक्सीजन की सप्लाई रुक जाती है, तो इससे दिल का दौरा पड़ जाता है। हालांकि दिल का दौरा यानी हार्ट अटैक होने के और भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे दिल की धमनियों का ब्लॉक होना या खून में थक्के का जम जाना या ज़्यादा मात्रा में कोकेन, शराब यानी ऐसी चीज़ों का सेवन करना जिससे हमारा खून ब्लॉक होता हो, और इस कारण भी हमें हार्ट अटैक यानी दिल का दौरा पड़ सकता है। अब बात करें दोस्तों HeartBurn और हार्ट अटैक में मुख्य अंतर की, तो आज हम चार मुख्य अंतर जानेंगे जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है। पहले मुख्य अंतर की बात करें दोस्तों, तो जब भी आपके सीने में जलन या दर्द होता है, अगर आपको HeartBurn की समस्या है तो वो आपके छाती के बीच में होगा और छाती के ऊपर की तरफ होगा। ये आप बात ध्यान दीजिएगा, अगर आपको HeartBurn है तो छाती के बीच में होगा और छाती के ऊपर की ओर होगा।
लेकिन अगर आपको हार्ट अटैक की समस्या हो रही है तो छाती के बाईं तरफ होगा और छाती के बीच में होगा। ये हमेशा ध्यान दीजिएगा, यानी जब भी हार्ट अटैक वाले सीने में जलन या दर्द होगा वो छाती के बाईं तरफ होगा और छाती के बीच में होगा। तो ये सबसे मुख्य अंतर है। दूसरे मुख्य अंतर की बात करें तो जब भी आपको हार्ट बर्न की समस्या होती है तो अक्सर आपको भोजन करने के बाद होता है। जब भी आप खाना खाएंगे उसके बाद ये समस्या बढ़ जाती है। जबकि हार्ट अटैक के मामले में ऐसा कुछ नहीं है, वो आपके सीने में दबाव होता है, सीने में जकड़न होता है और सीने में दर्द होता है और कुछ ज़्यादा समय तक चलता है। हार्ट बर्न का मामला ज़्यादा भोजन करने के बाद दिखेगा, उसके बाद कम हो जाएगा। लेकिन जब हार्ट अटैक का वो उस समय जकड़न महसूस होगा, दबाव महसूस होगा और वो ज़्यादा देर तक चलता रहेगा, ऐसा नहीं कि 10 मिनट आधा घंटा में ठीक है, ऐसा नहीं होगा। तीसरे मुख्य अंतर की बात करें दोस्तों तो जब भी आपको हार्ट बर्न यानी सीने में जलन के कारण जो दर्द होता है या जलन होता है वो आपको एक ही जगह होता है, वो छाती में ही दिखेगा, दूसरे किसी जगह नहीं दिखेगा अगर आपको हार्ट बर्न के कारण हो रहा है। लेकिन अगर आपको हार्ट अटैक की समस्या से कारण हो रहा है तो आपको तो पहले छाती के बाएं ओर दिखेगा, उसके बाद कंधे पे दिखेगा, बाह में दर्द दिखेगा, गर्दन में दिखेगा, पीठ में दिखेगा, यानी तीन चार जगह जो इस पोर्शन का होता है उस जगह आपको दर्द दिखने लगेगा। जबकि हार्ट बर्न वाला दर्द सिर्फ आपको छाती के बीच में और ऊपर की तरफ, इसके अलावा कहीं नहीं दिखेगा। चौथे मुख्य अंतर की बात करें दोस्तों तो जब भी आपको हार्ट बर्न या सीने की जलन की समस्या होती है तो आपका मुंह में खट्टा, कड़वा और कोई भी चीज़ निकलने में दिक्कत होता है और जब आप पानी पीते तो आपको थोड़ा सा आराम मिलता है। तो हार्ट बर्न की समस्या में ये कॉमन देखने को मिलती है। लेकिन अगर आपको हार्ट अटैक की समस्या हो रही है तो आपको सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होने लगेगी, उल्टी होगा, पसीना होगा और बेहोशी जैसे हालत हो सकते हैं। तो यह भी मुख्य अंतर है अगर आपको हार्ट बर्न और हार्ट अटैक में अंतर समझना है तो। जब भी आपको बेचैनी और सांस लेने में दिक्कत जैसी समस्या तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास दिखाने जाना है। नॉर्मल जो खट्टी डकार होते हैं या खाने में जो दिक्कत होता है वो हार्ट बर्न के कारण होता है, वो कोई, कोई गंभीर समस्या नहीं है। तो दोस्तों ये मुख्य चार अंतर है। अगर आपके सीने में भी जलन या दर्द की समस्या बार बार हो रही है तो चार मुख्य अंतर जानना आपको काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आगे आप कोई गंभीर समस्या होने से बच सकते हैं, कोई गंभीर बीमारी आपको नहीं होगी।